अपको पूरा यकीन है कि आपको इस बात पर गर्व होने लगा होगा कि आपका बच्चे का भविश संदर बने वो एक काम्याब इंसान बने आपका जो यह सपना है ना, वो अब आपकी सरकार का भी सपना है अगर आपके पास में 100 बच्चे हैं किसी समय पे तो 5 बच्चों को 5 बच्चों को अच्छी एजूकेशन मिल जाएगी और 95 बच्चों को अच्छी एजूकेशन नहीं मिलेगी, वो मजबूर होंगे कि वो लो इस्टेंडर की एजूकेशन से अपनी जिंदगी चलाने पे जाई नहीं, परन्तु आमादमी पार्टी की सरकार ने पिछले 3 साल से डिली के सरकारी स्कूलों को अच्छा बनाने में बहुत प्रयास किया है लोग अक्सर मुझसे पूछते हैं कि आपने सरकारी स्कूलों में जो सुधार किये हैं, उनमें सबसे बड़ा कदम क्या है? उसमें सबसे बड़ा कदम है पैरेंट्स का इनवालमें पारी गवर्नेस का मडल यह है कि लोगों ने हमको चुना, हम लोगों को हक दें कि लोग अपने स्कूल को चलाने में भागीदारी निभा सकें, उसका फायदा हुआ कि स्कूल में अकाउंटबिलिटी बढ़ी, स्कूल की ओनर्शिप बढ़ी और जो SMCs हैं आज वो स्कूल की ओ लाना, यह हमारे लख़े